One day challenge, यानी कि इस फेस पैक को एक बार ही लगाने के बाद आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा चमकदार हो जाता है, ग्लोइंग हो जाता है, सुंदर सा निखार लाएगा ये फेस पैक आपके चेहरे पे और आपका चेहरा एकदम से गोरा दिखने लगेगा, गोरा निखार लाता है ये फेस पैक और तुरंत ही, वो भी तीस मिनट में। तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए और इस D I Y face pack को लगाने के बाद आपका जो चेहरा चमकने लगेगा, जो आपको रिजल्ट मिलेगा एकदम से चौंक जाएंगे खुद ही, वो आपको दिख रहा होगा अभी स्क्रीन पे। तो उसके लिए प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ऐसा ना हो कि कोई स्टेप आप मिस कर दें और जिस तरह से उतना फ़र्क आपको ना दिखे। तो आप भी एक बार इस D I Y face pack को, इस चैलेंजिंग फेस पैक को ट्राई ज़रूर कीजिए और अपने चेहरे पे इस तरह से ग्लो लाइए।
Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अर्चना और आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आप लोगों के लिए, क्योंकि आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ one day challenge skin whitening का, यानी कि सिर्फ एक बार में ही आपको फ़र्क नज़र आएगा। एक ऐसा D I Y face pack का वीडियो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा वीडियो को और पूरा फुल वीडियो देखिएगा और लाइक कीजिएगा पसंद आए तो, और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। नया अगर चैनल पर तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसे D I Y face pack की जिसको आप अपने घर पे बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, और आप लगाएंगी तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़र्क महसूस होगा एक बार में ही। आपको अगर स्पेशल लुक चाहिए या फिर स्पेशल दिखना चाहती हैं तो ये फेस पैक बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आप लोगों के लिए। इसको लगाने के बाद आपको ज़्यादा मेकअप की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि एक बार में ही आपको इतना बेहतर रिजल्ट मिलेगा। आपका फेस एकदम से ग्लोइंग हो जाएगा, फेयरनेस हो जाएगा और एकदम ब्राइटनिंग दिखने लगेगा। अगर आपको हमारी बातों पे यकीन नहीं हो रहा तो आप भी एक बार ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, उसके बाद फ़र्क खुद ही महसूस कीजिएगा और हमारे साथ शेयर कीजिएगा हमें कमेंट करके। वैसे मैं खुद कोई भी ऐसा डी I Y वगैरह जो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ उसको मैं पहले खुद के स्किन पे या फिर हेयर पे जैसा वो डी I Y रहता है उसको मैं पहले खुद पे टेस्ट करती हूँ, उसके बाद मुझे फ़र्क महसूस होता है, मुझे अच्छा लगता है, तब जाके मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। आज का मेरा ये one day challenge जो है skin brightening का, वो आप लोग भी एक्सेप्ट कीजिए और इस फेस मास्क को ट्राई कीजिए, लगाइए और हमारे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इस फेस पैक को लगाने के बाद आपका फेस ना ही सिर्फ ग्लोइंग दिखेगा, फेयरनेस दिखेगा, ब्राइटनिंग दिखेगा, साथ ही साथ ग्लो करने लगेगा, सुंदर स्किन हो जाएगा और दाग धब्बे वगैरह भी रिमूव होने लगेंगे। अगर आपके फेस पे पिंपल्स आते हैं वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे, या फिर पिंपल्स के भी दाग धब्बे हैं वो सब ख़त्म होंगे। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि इस फेस पैक को बनाना कैसे है और लगाना कैसे है।
तो फ्रेंड्स, इस फेस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा टमाटर। उसको कद्दूकस कर लेंगे। टमाटर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है हमारे स्किन के लिए। ये स्किन पर एंटी एजेंट का काम करता है। टमाटर में मौजूद जो एसिडिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो कील मुहासों, दाग धब्बों को कम करता है और स्किन के प्रॉब्लम्स को भी ख़त्म करता है धीरे धीरे। साथ ही ये स्किन को ग्लोइंग बनाता ही है और चेहरे पर जो भी काली परत होती है उसको निकालता है और चेहरे को बहुत ही ज़्यादा साफ करता है और एकदम लाइट एंड ब्राइट बनाता है और आपका स्किन जो है एकदम नेचुरल शाइन करने लगेगा। तो उसके लिए टमाटर को इस तरह से हमने लिया है और इसको कद्दूकस कर लेने के बाद इसको छान लेंगे, क्योंकि हमें बीज नहीं चाहिए। तो जो भी बच जाता है ऊपर बीज वाला, उसको आप कोई और स्क्रबर वगैरह बनाकर आप इस्तेमाल कर सकती हैं इसका। तो इसको फेंके नहीं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे स्किन के लिए। मैं तो हमेशा यूज़ करती हूँ टमाटर अपने फेस पैक में या फिर ऐसे ही। उसके बाद हमें लेना है टर्मरिक पाउडर। तो ये हल्दी पाउडर भी बहुत ज़्यादा स्किन को निखारने में मदद करता है, ग्लोइंग बनाता है। उसके बाद हमें लेना है एलोवेरा जेल और फिर लेंगे कॉफ़ी एक चम्मच। कॉफ़ी एंटी एजेंट का काम करता है और स्किन को बहुत ही ज़्यादा लाइट एंड ब्राइट बनाता है, चेहरे को साफ़ करता है और आपके स्किन के प्रॉब्लम्स को भी धीरे धीरे ख़त्म करता है। उसके बाद हमें लेना है बेसन। तो हमने दो चम्मच बेसन लेना है, लेकिन पहले मैं एक ही चम्मच डाल के इसको मिला लेंगे क्योंकि हमें एक स्मूथ सा पेस्ट चाहिए होगा। तो उसके लिए मैं एक चम्मच और ऐड करूँगी फिर बेसन, क्योंकि ये थोड़ा सा पतला दिख रहा था। तो ये सबको मिला लेने के बाद ये एक होम रेमेडीज़ बन के तैयार हो गई है, जो आपके स्किन को तुरंत ग्लोइंग बनाता है, गोरा सा निखार लाता है और चेहरा इतना ज़्यादा चमकने लगेगा, वो तो आपको अप्लाई करने के बाद ही पता चलेगा। वैसे आप चाहे तो इसको हफ्ते में एक बार लगाइए या फिर किसी पार्टी फंक्शन या कोई स्पेशल ओकेज़न हो तो दिन में आप लगा लीजिए केवल तीस मिनट के लिए, या फिर बीस मिनट भी रख सकते हैं। तो लगाने से पहले क्या करना है, अपने फेस को अच्छे से साफ़ करना है। तो आप चाहे तो रोज़ वाटर से भी क्लीन कर सकते हैं इस तरह से। तो मैंने चेहरे को धोया था, फिर रोज़ वाटर से क्लीन कर लिया ताकि ये जो रेमेडी है अच्छे से हमारे स्किन के अंदर तक जाए और बहुत ज़्यादा उससे फ़ायदा मिलने वाला है।
उसके बाद जब सूख जाता है रोज़ वाटर तब जाके अपने फेस पे अप्लाई करना है और आपको लगाने के बाद सूखने देना है इसको। तो कम से कम बीस मिनट या फिर तीस मिनट लग ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक ऑर्गेनिक फेस पैक है। अगर आपका स्किन सेंसिटिव भी है तो भी आप इसको लगा सकती हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है और आपके स्किन को जहाँ तक ये फ़ायदा ही पहुँचाएगा। तो कोई भी स्किन हो आपकी, अगर ड्राई, नॉर्मल या हो फिर ऑयली, तो भी आप इसको लगा सकती हैं और लगाने के बाद आप फ़र्क महसूस कर सकती हैं, क्योंकि ये एकदम नेचुरल फेस पैक है। नेचुरल सा आपका फेस जो है बनाता है, ये नेचुरल निखार लाता है। और देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा सूख गया था, तो बीस मिनट हो गया था, पच्चीस मिनट। तो उसके बाद इसको हटाएंगे और थोड़ा सा मैं कॉटन से हटा के दिखला रही हूँ आप लोगों को कि कितना ज़्यादा फेस ग्लो कर रहा है, एकदम ब्राइट दिख रहा है और वाइटनिंग भी हो गया है। तो आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप भी लगाइए और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। हमें कमेंट करके ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं एक बार में ही फेस कितना ज़्यादा ब्राइटनिंग दिख रहा है, ग्लोइंग दिख रहा है और एकदम फेयरनेस दिख रहा है। और इस तरह से आप भी अपने फेस पे गोरा निखार ला सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर नया है चैनल तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching guys. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।